आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ पाँच रुपये वाले Parle g biscuit से ऐसी मिठाई बनाने की रेसिपी जिसके आगे मावा की सारी मिठाइयाँ फेल हो जाएँगी। तो ये मिठाई आप एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं ये मिठाई। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले पैन में डालेंगे घी। तो यहाँ इस मिठाई को जो है देसी घी में बनाकर तैयार करेंगे, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। घी गर्म होने के बाद जो पाँच रुपये वाले Parle g biscuit आते हैं ना, उसके दो packet मैंने ले लिए हैं और उनको जो है इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। वैसे तो ये बिस्किट ऑलरेडी बेक्ड होते हैं, लेकिन हम इनको जो है थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे घी में। जब ये बिस्किट सिक जाएँगे तो ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं, लेकिन इनको बाहर निकालने के बाद जब ये ठंडे हो जाएँगे तो ये वापस से जो है क्रंची हो जाते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं बिस्किट जो है काफ़ी अच्छे से सिक चुके हैं। मैंने इनको पलट करके दोनों तरफ से अच्छे से सेक लिया है। अब इनको निकाल देंगे बाहर सारे बिस्किट को। इसी तरीके से बाकी के जो बचे हुए बिस्किट हैं उनको भी फ्राई कर लेंगे। यहाँ मैंने सारे बिस्किट को जो है फ्राई कर लिया है और ये देखिए वापस से जो है ये क्रंची हो चुके हैं। अब इनको इस तरीके से तोड़ लेंगे, क्रश कर लेना है। दरदरा जो है हम इनको कूट लेंगे, तो कोई भी इस तरीके का भारी ऑब्जेक्ट ले लें और उससे जो है इसको जो है इस तरीके से कूट देंगे, दरदरा क्रश कर लेंगे। अच्छे से इनको जो है क्रश कर देना है। तो यहाँ मैंने जो है कुछ इस तरीके का इनको जो है क्रश कर लिया है। आप देख सकते हैं थोड़े से दाने दाने इसमें रह गए ना, ये बहुत ही अच्छा टेस्ट देंगे इसमें, तो इस तरीके का ही रखना है। अब पैन में डालनी है चीनी, तो चार टेबल स्पून यानी कि वन फोर्थ cup मैंने चीनी ली है। जितनी चीनी ली है उतना ही पानी डालेंगे और चीनी को अच्छे से घुलने देंगे। चीनी में कोई भी तार नहीं आने देना है हमें, मतलब चाशनी में कोई भी तार नहीं चाहिए, बस चीनी घुलनी है इतना ही हमें चाहिए। तो चीनी अभी घुल चुकी है। अब इसमें डाल देते हैं आधा cup milk powder. आप चाहें तो Milk powder की जगह मावा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ Milk powder का यूज़ किया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब तक मिक्स करेंगे जब तक इसमें से लम्स ना ख़त्म हो जाए। अच्छे से लम्स ख़त्म करने के बाद इसमें डाल देंगे चार से पाँच इलायची कूट करके। तो मैंने यहाँ कूट करके इलायची इसमें डाल दी है और साथ में ये जो बिस्किट है ना वो डाल देंगे। तो बस मावा Milk powder जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए तभी हमें जो है ये बिस्किट डाल देना है। अब इसको अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेंगे। तो इस तरीके से इसको जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पकाते रहेंगे। और इसको जब तक पकाएंगे जब तक ये जो है कढ़ाई को छोड़ने ना लगे। तो जैसे हम बर्फ़ी के टेक्स बर्फ़ी के लिए पकाते हैं ना, वैसे ही इसको भी जो है पका लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं काफ़ी थिक सा होता जा रहा है। इसी तरीके से इसको पकाते रहेंगे। और जब ये इस तरीके से पैन को छोड़ने लगेगा तब हम कर देंगे गैस का फ्लेम ऑफ। और अभी आप देख सकते हैं इसने जो है घी भी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। अगर आपका ये जो है घी ज़्यादा छोड़े तो आप इसको जो है साइड में घी को निकाल दीजिए, बाकी किसी और मिठाई में यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने इसको एक प्लेट में निकाल दिया है और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे।
तो अभी ये जो है थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। अब हाथों पर ले करके इसके जो है इस तरीके से पेड़े बना लेंगे। आप चाहें तो लड्डू भी बना सकते हैं या फिर बर्फ़ी बना लें और इसको कोट कर देंगे बूरे में। तो बिल्कुल जैसे मथुरा के पेड़े होते हैं ना, वैसे ही बन जाएंगे और साथ में इसको गार्निश करेंगे पिस्ता के साथ। इसी तरीके से सारे पेड़े बना लेंगे और सच में इसका जो टेस्ट है ना, वो मार्केट की सारी मावा वाली मिठाइयों को फेल कर देगा। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। ये पाँच रुपये वाले Parle g biscuit से बहुत ज़्यादा टेस्टी मिठाई बनती है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।